आपने बहुत से बच्चों के टैलेंट देखे होंगे, बहुत सा टैलेंटेट बच्चे भी देखे होंगे, लेकिन आज हम आपको एक छोटी सी बच्ची का ऐसा टैलेंट दिखाएंगे, जिससे देखके आप दंग रह जाएंगे. बिटे क्या नाम आपका? आरिका. किस क्लास में पढ़ती हैं? फर्स्ट. तो आज आप क्या करके दिखेंगे मैं? आज मैं आखों पर पट्टी बान के कलर करूंगी, मैं आज की कोशन स्वास करूंगी. आखों पट्टी बंद के? येस. तो आरिका जी कह रही है है आज मैं आखों पट्टी बंद के कलर करेंगी और मैं इसका कुशन स्वास करेंगी. तो चलिए आज दिखते हैं. मिरे पास ये पट्टी है. ये पट्टी से पहले हम इंके ये दो ब्लैक पफ लगाएंगे. और दबल क्लॉथ पट्टी है ुए एकटासे रेट कलोथ है एकटासे बल्ライ calls है यह हूं का बाळ देंगे और था अब देखते हैं कि यह कलर कर पाती है या नहीं कर पाती है यह इसके हमने यह टेक्डम बना दिया है अरिकार उसे कलर करकर दिखाईए और कलर आका बाहर नहीं कलना चाहिए यह देखे कितना सही कलर कर रही है जादा सा भी कहीं बाहर नहीं कल रहा है जहां जहां बांटरी इने पहले ही मालन पर जा रहा है उसकी साथ से अपने हाथ को घुमा ले रही है वो कहीं पर ज़रा से बाहर नहीं निकला है एका जगे पर हलका सा बाहर है लेकि वह क्लास फरस्ट के बच्चे साथ इतना एक्सपेट करते हैं कि थोड़ा सा उंका कलर बाहर निकल सकता है नने के कि अगे ऐन पर हुआ झॉँआ है यह को है सबस्ते हुआ हुआ कि यह जैखिए मैंने कोशन्स दिये और मैंने इनने नहीं मालू कहां पर कॉशन्स नहीं करेंगे अरे का आप इनने कोशन्स सो सब्सक्रा सकती है चलिए सौल किजैंगे वेरी गुड देखे 57 दिन लिका 21 प्लस 36 57 देखे गॡूट मैंगे ब्सक्रा सर्ण कोशन्स से शिर्टी दिन लिक यह न वावाफ बाभत कोशन्स दिन लिकांख बीक करेंगे और का वेरी गुड यह देखिए 34 25 59 ने लिखा 56 11 67 ने लिखा इन्हें नहीं मालूं तो क्या कोश्चन्स हैं कहां पर कोश्चन्स दिया रहे हैं तब इन्होंने सारे कोश्चन्स बिल्कुल सही किये क्योंकि मैं यहां पर देख रही थी और में यहां पर सब बन के आ रहा था आप यहां पर लिखा आपके महां थे बन के आ रहा था येस और यह जो डैगरम पर ने कलर किया ये यह बें के आ रहा है और यही शुक्ष बन के आ रहा था येस जो थैंक्यों आरिका आपके बहुत यह अछा टैलेंट है थैंकयों वेल्कम जैसे कि आमने देखा कि आरिका ने सारे कोश्चन्स बिल्कुल सही अज़े सौल के, कलरी विल्क अच्छा किया, यह गोई मैजी के ट्रिक नहीं है, यह मिड बेन एक्टिवेशन है, अरिका ने मिड बेन एक्टिवेशन का कोस किया है, इसे इंकी मेमरी पावब, कंसंट्रेशन, क्रेटिविटी, विजुलाइजेशन, बहुत जादा डवलप कर अरिकलिन रहे इसका आँखों अन्हों पावजूद हो जादितख थारागल, इसकी कि घिंजन निए अनके प्टिवेशन के सारे एक्टिवेशन केजिए, आखों पावन बनना ये, टेस्ट होता ए, जो बताता है, कि आटक अगर मिड बेन एक्टिवेट हो चु sleeps, क्योंकि है आगके बच्चे का मिडर्बेम्ड अक्टिवेट हो नहीं है। तो भी गर्लंबू भूब सकते हैं कि बच्चे का मिडर्बेंड एक्टिवेट हो चुका ए'Mय जो गदेंगे । कि अगर उससे मैं आप त्क हो हम लोग यह सब एक्टिटीज नहीं कर सकते हैं तो आप चाहते हैं कि आपके बच्छों के अंदर भी काबियत आए तो स्कील पर नीचे नंबर आ रहा है उस पर में कॉल किजे और अपने बच्छों को इस कोर्स में इंडोल करवाई है यह कोर्स ऑन-लाइन और ऑफ-लाइन जो इस कोर्स से बच्छों को कोई इक्ष्टर बर्डवन भी नहीं पढ़ता है क्योंकि इस कोर्स हफ्ते में सिर्ख एक क्लैस होती है तो कि इसी इस्ट्उड़ेंट पे को Powin एक एकट्छर बर्डवन नहीं पढ़ेगा और एकर लास में आराम से कर सकता है तो जल्दी से इस को उसमें इंडॉल करवाई इतने बच्चों को उन्हें बहुत ही अच्छा और एक अद्भुत टैलेंट दीजे इसके लावा हम और में कोर्स करवाते हैं जैसे कि वेदिक मैज वेदिक मैज का कोर्स करने से आकि मैज सी कैलकुरेशन स्पीड बहुत ज्यादा फास्ट हो जाती ह है एक प्रोक्सिमली एट तो तेंट टैंस आकि स्पीड बढ़ जाती है अगर आपके साने 15 कोशन है उन्हें सॉल्ड करने में नॉमली आपको 30-45 मिनूट्स लगते हैं तो वेदिक मैज का कोर्स करने से वही 15 कोशन सर्फ 3-4 मिनूट में सॉल्ड कर सकते हैं जी हां सिर्फ 3 तो इसके साथ हमें एक NLP करवाते हैं उससे बच्चों की लर्णिंग स्पीड बहुत जाता बढ़ जाती है अकसर हमने देखा होगा कि हिस्ट्री जोग्रफी के जो बड़े बड़े प्याग्राफ्स होते हैं एसेज होते हैं या इंगलिश और हिंदी में जो एसेज और निवन्द होते हैं उन्हें याद करने में बच्चों को आदा से पौन गंटा लग जाता है लेकिन अगर वही ची करें वह उसको भूल जाएंगे लेंकि याद करने के बाद वह ऋब से पांसे साथ मिनट में वह उसको डिवाइज नहीं नहीं में करेंगे तो बहुंद्रा दिं तक उस चीज को नहीं भूलेंगे तो उनकी लेनिंग इस पीड़ी और जो चुन नहीं याध किया है उसको रि ज्यादा जानकारी के लिए स्कीन पे जो नीचे नमबार है उस पर में प्रेल करें अपने बच्चों को या अपने आप को इन को इन्रोल करवाएं अमेद करता हूं कि आपको मारा वीडियो पसंद आयोगा तो इसे जल्दी जल्दी लाइक कीजे और कमेंट करके में बताएए क्या अका मारा वीडियो कैसा लगा जादा जादा शेयर कीजे कि ऊसकता है आपके घर में कोई वच्चा नहों लेगा कि दोस्तों के यहां झाल झाल